जय हिंद दोस्तों। तो देखो फ्रेंड्स, आज यहाँ पर बात करेंगे बिटकॉइन के बारे में, इथेरियम के बारे में, प्लस यहाँ पर टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन के बारे में, ताकि हमें समझ में आए कि शॉर्ट टर्म के अंदर Crypto मार्केट किस तरफ जा सकता है। सबसे पहले बात करेंगे बिटकॉइन के बारे में। बिटकॉइन का यहाँ पर हमने चार घंटे का टाइम फ्रेम वाला चार्ट ओपन किया है। बिटकॉइन का प्राइस चल रहा है उन्नीस हजार सात सौ डॉलर, जबकि वीडियो शूट हो रहा है। अब यहाँ पर बिटकॉइन देखो, इसके पहले जो यहाँ पर ब्रेक डाउन हुआ था बिटकॉइन थोड़े टाइम पहले, वहां पर एक बेयर फ्लैग जैसा बना और नीचे से ब्रेकडाउन होके बिटकॉइन ने यहाँ पर सपोर्ट लेने की कोशिश की तकरीबन 19,500 डॉलर। फिलहाल दूसरी बार भी यहाँ पर एक पैटर्न बना, एक ट्रिंगल बना, उसके अंदर चार्ट चला गया है। जैसे कि यहाँ से सपोर्ट लिया, ऊपर यहाँ पर रेजिस्टेंस, यहाँ पर सपोर्ट, यहाँ पर रेजिस्टेंस, यहाँ पर सपोर्ट, यहाँ पर रेजिस्टेंस। देखो यहाँ पर फेक आउट था ये, ये ऊपर तो गया बट ऊपर सस्टेन नहीं कर पाया। इसलिए मैं बोलता हूँ बार बार कि कंफर्मेशन के बिना ट्रेड ना करो, क्योंकि यहाँ पर काफी लोगों ने लॉन्ग कर दिया होगा, उसको लगा होगा कि यहाँ से ब्रेक आउट मिल गया है, बट क्या है कि ये फेक ब्रेकआउट था। एक दो कैंडल ऊपर क्लोज करने से पहले ट्रेड नहीं लेना चाहिए। फिर से इस चार्ट के अंदर आ गए तो फिलहाल मुझे लग रहा है मैक्सिमम 24 घंटे के अंदर यहां से एक बहुत बड़ा ब्रेकडाउन या तो ब्रेकआउट मिल सकता है। ज्यादा चांस है नीचे की ओर जाना, क्योंकि यहां पर एक कंफर्मेशन मुझे मिला है total market capitalisation. Total market capitalisation का चार्ट ओपन करते हैं तो ये है टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन का चार्ट। देखो यहां पर भी मैंने चार घंटे का टाइम फ्रेम वाला लिया है। करंट टाइम 947 बिलियन डॉलर अभी टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन चल रहा है। टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन भी यहां पर देखो बार बार इस ट्रेंड लाइन के ऊपर सपोर्ट लिया है, बट इस ट्रेंड लाइन को यहां पर मुझे लग रहा है कि ब्रेक डाउन कर दिया है। देखो यहां से तोड़ा और यहां रिटेस्ट किया, अगेन यहां पर ट्राई कर रहा है। कहीं ना कहीं गिरावट आएगी बिटकॉइन के अंदर और नीचे की ओर मार्केट जाने के चांस 99% है। और यहां पर सबसे पहला टारगेट टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन का है 921 बिलियन डॉलर। प्रीवियस टाइम भी यहां पर सपोर्ट मिला था, तो इस टाइम देखेंगे सबसे पहले ये टारगेट देखो, यहां पर भी सस्टेन नहीं करता है टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन, तो इसका नेक्स्ट टारगेट ये वाला एरिया होगा तकरीबन 829 बिलियन डॉलर। अब यहां पर बात करेंगे Ethereum के बारे में, तो यहां पर देखो अब Ethereum का चार्ट ओपन कर लेते हैं। तो Ethereum में भी सेम देखो हमने एक ट्रेंड लाइन यहां पर बनाया था, हमने कहा था कि इस ट्रेंड लाइन के ऊपर चार्ट सस्टेन करता है या नहीं करता है, तो देखो भाई वापस से इसके अंदर आने की कोशिश कर रहा है। तो Ethereum का भी टारगेट कहीं ना कहीं बिटकॉइन में जो गिरावट आया, टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन में गिरावट आया, तो Ethereum का टारगेट होगा 1290 से लेके 1300 डॉलर के अराउंड अराउंड, 1350 डॉलर के अराउंड अराउंड Ethereum में भी गिरावट आ सकती है। भले इसका इवेंट हो, इसमें भी गिरावट आएगी। तो यहाँ से हम एक अच्छा खासा शॉर्ट कर सकते हैं। लॉन्ग मत करो, शॉर्ट में ज़्यादा फोकस करो, प्लस यहाँ पर स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड करो। टोटल मार्केट कैपिटलाइजेशन के अंदर मुझे लगता है कि कंफर्मेशन मिल चुका है। आपके क्या व्यू पॉइंट है कमेंट में बिल्कुल बताएं। देखो यहाँ पर ब्रेकडाउन हो चुका है और यहाँ पर अब ये ट्रेंड लाइन के नीचे जा चुका है, तो यहाँ पर से गिरावट आना स्टार्ट हो जाएगी मैक्सिमम 24 घंटों के अंदर। बिटकॉइन में भी कहीं ना कहीं पहला टारगेट 19,400 डॉलर, उसके बाद बिटकॉइन के अंदर दूसरा टारगेट होगा 17,800 डॉलर। Good bye.